Is video में हम बात करेंगे अगर आपका एक यूट्यूब चैनल है और आपने वो मोनेटाइज के लिए जो है अप्लाई कर दिया है, उसके बाद आपके adsense account को आपके यूट्यूब से जोड़ने की बात आती है, या आपके जो यूट्यूब की जो अर्निंग होती है वो आपके adsense account में अपडेट होने की बात होती है, या आपका जो adsense account है उसको वेरिफिकेशन करने की बात होती है कि आईडी वेरिफिकेशन कैसे करें और उसमें पिन को कैसे वेरीफाई किया जाता है, यानी कि पिन के लिए अप्लाई करना या अपना driving licence, PAN card, passport या वोटर आईडी कार्ड को जो है वेरिफिकेशन कैसे किया जाता है, और उस, उसके बाद उसके बाद में वेरिफिकेशन के बाद आपका adsense pin कब आता है, adsense pin के लिए कैसे अप्लाई करना होता है। तो ये सभी सारी जो चीज़ें हैं वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। तो देखिए, सबसे पहले हम बेसिक चीज़ों को समझते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि आपका एक यूट्यूब चैनल है और यूट्यूब चैनल आपने वो मोनेटाइज के लिए अप्लाई कर दिया। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे, देखिए यहाँ पर एक यूट्यूब चैनल हमारा यहाँ पर एक हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके हैं, चार हज़ार घंटे का जो वॉच टाइम है वो कंप्लीट हो चुका है, कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइन नहीं है यहाँ पर, और टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन है। तो यहाँ पर इस कंडीशन में आपके सामने अप्लाई नाउ का बटन आ जाता है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई कैसे करना है इसके वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप जाकर देख सकते हैं। अभी हमने दो दिन पहले ही वो वीडियो अपलोड की है अपने यूट्यूब चैनल पर कि किस किस तरीके से अपना यूट्यूब चैनल आप अप्लाई करेंगे मोनेटाइजेशन के लिए। अब अप्लाई करने के बाद देखिए आपको क्या आता है, जैसे अप्लाई कर देते हैं उसको एडसेंस के खाते से जोड़ देते हैं, तो adsense account से कैसे जोड़ना है उसको वो भी मैंने उसी वीडियो में बताया हुआ आपको कि किस तरीके से adsense account से जोड़ना है। अब adsense account से जोड़ने के बाद में जब आपके यूट्यूब जो स्टूडियो होता है मोबाइल पर जब आप देखते हैं अपने यूट्यूब स्टूडियो में, तो वहाँ पर जब आपके दस डॉलर कंप्लीट हो जाते हैं तब आपको आपके adsense account में आईडी वेरिफिकेशन का जो है वहाँ पर बटन दिखाई देता है। यानी कि जब आपके यूट्यूब स्टूडियो में दस डॉलर हो जाते हैं, दस डॉलर होने के फ़ौरन बाद नहीं होता, दस डॉलर होने के एक या दो दिन बाद वो अपडेट हो जाता है और अपडेट होने के बाद में आपके adsense account में बटन आ जाता है वेरिफिकेशन का। तो आपने अपने adsense account को वेरिफिकेशन कैसे करना है, यानी कि आईडी वगैरह से, और वेरिफिकेशन करने के बाद आपको उसमें adsense pin के लिए कैसे अप्लाई करना है, इसका भी प्रोसेस मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए देखिए, प्रोसेस आपको तब करना है जब आपका एडसेंस आपको जो यूट्यूब चैनल है वो मोनेटाइज हो गया है और adsense account से भी कनेक्ट हो गया है। तो मोनेटाइज होने के बाद जब आपके वाई टी स्टूडियो में दस डॉलर हो जाते हैं, उसके बाद में वो भले ही आपके adsense account में ना दिखाई दें, आपके adsense account में दस महीने की दस या बारह तारीख के बाद में वो दिखाई देते हैं, अपडेट होते हैं। और महीने की इक्कीस तारीख से बाद में आपको जो पेमेंट होता है सौ डॉलर से ऊपर या सौ डॉलर के बीच, तो वो आपका जो ट्रांसफ़र किया जाता है आपके बैंक खाते में, यानी कि सौ डॉलर से कम आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं किया जाता है। और सौ डॉलर होने के बाद में इक्कीस से बाईस तारीख को जो है आपका जो पेमेंट है वो आपके एडसेंस खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो अब हम देखते हैं, देखिए एडसेंस के बारे में। एडसेंस में जो भी आपको कन्फ्यूजन है तो वो कमेंट कर दीजिएगा, बाद में हम उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे। लेकिन जो भी आपका कन्फ्यूजन है तो वो कमेंट कर सकते हैं, लेकिन सारे को जो कन्फ्यूजन है आपका वो मैं दूर करने की कोशिश करूँगा इसी वीडियो में। तो हमारे पास यहाँ पर देखिए कि ये यूट्यूब चैनल का जो है एक स्क्रीनशॉट है जो अप्लाई करता था, लेकिन अब अप्लाई होने के बाद एडसेंस आईडी वेरिफिकेशन कैसे किया जाता है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, जब आपका adsense account में आपकी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन की अपडेट आती है तो यहाँ पर आपको बटन दिखाई देता है your payment are currently on hold, action is required to release payment. यहाँ पर एक्शन का बटन दिया गया है, यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हैं, और या आप यहाँ पर देखिए पेमेंट का ऑप्शन है, यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो हमने देखिए यहाँ पर पेमेंट के ऊपर हम जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पर पेमेंट इन्फॉर्मेशन और वेरिफिकेशन चेक का एक बटन है। तो वेरिफिकेशन चेक पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने दिखाई देगा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन। आप यहाँ पर देख सकते हैं identity identity verification need attention. अब यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन करना होता है। यहाँ पर आपको अपना passport, driving licence, voter ID card या पैन कार्ड, ये चार चीज़ें जो हैं आप इन चार चीज़ों से वेरिफिकेशन कर सकते हैं, पासपोर्ट से, ड्राइविंग लाइसेंस से या पैन कार्ड से। तो अगर आपके पास पैन कार्ड है तो पैन कार्ड से भी आप कर सकते हैं, बहुत ईजी है वो, पैन कार्ड से भी जो आसान हो जाता है, क्योंकि मैंने दो adsense account पैन कार्ड से ही किए हैं, एक adsense account हमने पासपोर्ट से किया है। तो अब अपने पास पासपोर्ट है, पैन कार्ड है, कर सकते हैं, लेकिन आधार कार्ड एक्सेप्टेड नहीं है, आधार कार्ड से आप नहीं कर सकते। तो जैसे यहाँ पर नीड अटेंशन का यहाँ पर बटन है तो टेक एक्शन पर क्लिक करेंगे आप, यहाँ पर आपसे मांगा जाता है आपका आधार कार्ड। देखिए आप देखिए इस तरीके का बटन भी आपको दिखाई दे सकता है। यहाँ पर वेरीफाई नाउ पर क्लिक करेंगे, यहाँ से भी आप क्लिक करके कर सकते हैं वेरीफाई। इस तरीके का बटन भी आपको दिखाई दे सकता है। और यहाँ पर आपको देखिए चार आईडी मैंने आपको बताई थी, Indian passport, PAN card, voter ID, driving licence, और बिगिन वेरिफिकेशन पर क्लिक करके आप वेरीफाई कर सकते हैं। मोबाइल पर आपको कुछ और यहाँ पर इंटरफेस दिखाई देगा, लैपटॉप पर आपको कुछ और इंटरफेस दिखाई देगा। और यहाँ पर लिखा हुआ है Aadhaar card are not accepted. तो यहाँ पर देखिए पासपोर्ट या जो भी है आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर नंबर डालना होगा उसका, और सिलेक्ट आईडी टाइप यहाँ पर जो है सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद में देखिए हमने यहाँ पर नेम डाल दिया है और आईडी टाइप डाल दिया है। उसके बाद में अपलोड फ़ोटो पेज, तो फ़ोटो को आपको अपलोड करना होगा, जिस जो भी आईडी आप अपलोड करना चाहते हैं। देखिए हमने यहाँ पर अपलोड कर दिया है पासपोर्ट। उसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है, उसके बाद यहाँ पर अपना एड्रेस आपको दोबारा से यहाँ पर कंफर्म करना है, दोबारा से आपको सही एड्रेस फिल करना है, यानी कि adsense pin के लिए आपको अप्लाई करना है। तो जो भी एड्रेस आप यहाँ पर डालेंगे उसी पर आपको adsense pin जो है रिसीव होगा बाई पोस्ट। तो आपको यहाँ पर वही एड्रेस डालना है जो आपकी आईडी में है, तो सेम एड्रेस आपको यहाँ पर डाल देना है एक बार। उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर एड्रेस डाल दिया है हमने, अब यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करके थोड़ा वेट करेंगे आप। यहाँ पर देखिए वेरिफिकेशन इन प्रोग्रेस, तो वेरिफिकेशन प्रोग्रेस में है, गो it पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर देखेंगे आप आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, आपको देखेंगे we are checking your information which May take a few days. आपको इसमें दो दिन का समय भी लग सकता है या पाँच दिन का समय भी लग सकता है, वो डिपेंड करता है कि यहाँ पर कितना टाइम लगेगा आपको। तो ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन का समय यहाँ पर लगता है। आपकी जो आईडी है वो वेरिफिकेशन के लिए जो है टीम के पास चली जाती है और जब वेरीफाई हो जाता है, अभी तो देखिए यहाँ पर प्रोग्रेस में है, और जब यहाँ पर वेरीफाई वेरीफाई हो जाता है तो आपको इस तरीके से दिखाई देता है। मैं आपको दिखा दूँ, देखिए आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट। अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट। और अब यहाँ पर देखिए एड्रेस वेरिफिकेशन का एक ऑप्शन है, तो ये है adsense pin. जब आपका आता है वो पिन आपको यहाँ पर डालना होता है। आप देखेंगे यहाँ पर enter pin we are mail your billing address, यानी कि आपके बिलिंग एड्रेस पर एक, एक पिन गूगल की तरफ से आपको सेंड किया गया है एडसेंस की तरफ से, वो पिन आपको यहाँ पर डालना होता है। तो यहाँ पर देखेंगे आप इस तरीके से सिक्स डिजिट का पिन आपको डालना होता है और पिन डाल के आप सबमिट करेंगे तो आपके जो एड्रेस है वो भी वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद आपको अपने एडसेंस खाते में बैंक अकाउंट जोड़ने का ऑप्शन आता है, बटन आता है, तब वहाँ पर आप पेमेंट जो है, पेमेंट की डिटेल जो है, जो बैंक खाता है वो जोड़ सकते हैं। तो अब जब यहाँ पर आप दोबारा से adsense account में जाएंगे अपने और वहाँ पर वेरिफिकेशन चेक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको वही दिखाई देगा सिक्स डिजिट पिन। जब आपका पिन आ जाता है तब आपको यहाँ पर पिन डालना है और सबमिट पर क्लिक करना है। ध्यान रहे पिन आपको सही डालना है, तीन बार गलत डालने पर आपका पिन गलत हो जाता है, एक्सपायर हो जाता है। सबमिट पर जब आप क्लिक कर देंगे यहाँ पर तो आप देखेंगे यहाँ पर एड्रेस वेरिफिकेशन यानी कि आइडेंटिटी वेरिफिकेशन और एड्रेस वेरिफिकेशन दोनों चीज़ें यहाँ पर आ चुकी हैं आपके सामने। आपका एड्रेस भी वेरीफाई हो चुका है, आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन हो चुकी है पहले ही। तो आपको अपना adsense account में बैंक अकाउंट जोड़ना होता है जिसमें आपका पेमेंट ट्रांसफ़र किया जाता है यूट्यूब का। तो पेमेंट जोड़ने के लिए देखिए यहाँ पर आपको पेमेंट इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करके यहाँ पर हम देखेंगे how to get a paid. यहाँ पर देखिए ऐड पेमेंट मेथड, तो बैंक अकाउंट कैसे ऐड करना है इसके लिए भी हमारे यूट्यूब चैनल पर वीडियो मिल जाएगी आपको और उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को आप जा करके देख सकते हैं कि अपने यूट्यूब Adsense account में अपना बैंक अकाउंट कैसे ऐड करेंगे। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें और मन में कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.